हे गाइस, किसको किसको साड़ी नहीं आती है पहनना? अगर आपको सीखना है सिंपल साड़ी, बेसिक साड़ी कैसी पहनी जाती है तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। आज इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि बेसिक सिंपल साड़ी कैसी पहनी जाती है और पहनने का तरीका क्या होता है और प्लेट्स कैसे बनाया जाता है। बहुत से लोगों को साड़ी पहनना नहीं आता है। साड़ी बहुत अच्छी लगती है, बहुत सुंदर लगती है, बट जो पहनने का तरीका होता है और इसको कैरी करना, जो प्लेट्स बनाना होता है वो बहुत डिफ़िकल्ट होता है। तो बहुत से लोगों को नहीं आता है और ना ही पहन पाते हैं। आज आपको अच्छे से सिखाऊंगी कि साड़ी कैसी पहनी जाती है और उसके प्लेट्स कैसे डलते हैं। तो देखो, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पेटीकोट ब्लाउज़ पहन लेना है। फिर साड़ी का जो एक पार्ट होता है जहाँ पे पीको फॉल हुए होते हैं, तो उस एरिया वाले साड़ी को हम चारों तरफ एक राउंड लपेट लेंगे, बस एक ही राउंड लपेटना है। अब जो ये वाले साड़ी का हिस्सा होता है तो इसको हम छोड़ देते हैं बीच में नीचे प्लेट्स बनाने के लिए। और जो सबसे लास्ट जो इसको बोलते हैं पल्ला वाला एरिया, इस पल्ले वाले एरिया को हम ऊपर लाके इसको डाल देंगे। पहले हमें क्या होता है, बेसिक चीज़ें बनानी होती है। अब ये जो पल्ला होता है ये ऊपर जाएगा और ये होगा नीचे प्लेट्स बनेगा, नीचे भी प्लेट्स बनता है और ऊपर भी प्लेट्स बनता है।
देखो, सबसे पहले आपको प्लेट्स कहाँ बनाना है, पल्ले पे। तो पल्ले पे किस तरीके से बनाना है, दो फिंगर को उसको आपको वन बाय वन करके एक एक प्लेट्स बनाना होता है फिंगर की हेल्प से। और ये एक एक वन बाय वन प्लेट्स बन गए हैं। और जब प्लेट्स ये बन जाता है तो हमें थोड़ा सा ऊपर से और थोड़ा नीचे तक जहाँ हमें कैरी करना होता है तो वहाँ तक पूरा एकदम फिनिशिंग तरीके से प्लेट्स बनना चाहिए। अगर दो लोग का हेल्प चाहिए तो एक बंदे को पकड़ा दो और इस तरीके से प्लेट्स बना दो वन बाय वन करके। क्या होता है कि अगर अनइवन सा प्लेट बनता है तो वो दिखने लगता है, जब आप पिनअप करोगे ना तो वो अलग से दिखेगा। तो प्रॉपर एकदम फिनिशिंग तरीके से प्लेट्स बनना चाहिए कि कहीं से भी ऊपर नीचे ना हो। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से प्लेट्स बनना है और जैसे जैसे बनता जाएगा हम उसको नीचे तक लेते आएंगे जहाँ तक हमें रखना होगा प्लेट्स। अब देखो कितने फिनिशिंग तरीके से प्लेट्स बन गया है, पीछे भी एकदम सेम है और आगे भी सेम है, कहीं से भी आगे पीछे नहीं निकला है। भाई ये प्लेट्स बनाना ही बहुत डिफ़िकल्ट है।
ऐसे तो आप पहन सकते हो, जब प्लेट्स बनाना होता है ना तो नानी याद आती हैं। तो ये प्लेट्स ना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, बस कहीं से ये प्लेट्स एक भी निकलना नहीं चाहिए। देखो एकदम इक्वल है और कहीं पे भी आगे पीछे नहीं है, नहीं तो आगे पीछे हो जाता है। और अब पिन कहाँ करना है, शोल्डर पे। ब्लाउज से टक करके इसको बड़े वाले पिन से आप पिन अप कर दो तो एज it is ऐसे के ऐसे ही रहेगा और सुंदर भी लगते हैं। प्लेट्स बहुत अच्छी तरीके से दिखते भी हैं। तो पीछे भी ऐसे प्लेट्स दिख रहे हैं और आगे से भी ऐसे प्लेट्स दिख रहा है। बस इसकी फिनिशिंग देनी होती है। पीछे ऐसे ही है और आगे को थोड़ा सा हम और प्लेट्स डाल देंगे क्योंकि पीछे जहाँ तक हमें डालना होता है वहाँ पे मैंने पिन कर दिया और आगे थोड़ा सा उस प्लेट को हम अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे इस तरीके से। जो बॉर्डर लाइन होता है ना तो बॉर्डर फ्रंट में तो बॉर्डर दिखाना है, दोनों बॉर्डर दिखना चाहिए, इधर से भी और दोनों साइड से भी। तो बॉर्डर टू बॉर्डर ऐसे हम लगाकर इसको यहाँ पे पिन अप कर देंगे तो ये दोनों बॉर्डर अलग-अलग हमारा दिखने लगेगा। अब आप देखो कहाँ कहाँ पिन लग रहा है। एक पिन तो मैंने शोल्डर पे लगाया और एक हम थोड़ा सा नीचे लगा रही हूँ नेक एरिया पे, क्योंकि ये दोनों प्लेट्स ना अलग-अलग दिखना चाहिए। तो दूसरा हुआ। अब ये हमें पूरा टाइट लाने के लिए पूरा फिनिशिंग तरीके से जो फ्रंट का बॉर्डर होता है ना उसको टाइट खींच के इस तरीके से लाना है, लेफ्ट एंड राइट से। अगर टाइट खींच के यहाँ पर पिनअप कर दोगे ना तो ये लूज़ नहीं पड़ेगा, नहीं तो साड़ी ना लूज़ लूज़ दिखेगी। तो और ये क्या होता है, एक फिनिशिंग लुक दिखता है, बहुत सुंदर दिखता है। तो इस तरीके से यहाँ पे अगर बॉर्डर आ जाए तो बहुत अच्छा लगता है। कोई कोई साड़ी में बॉर्डर नहीं आता है तो अगर इधर दिखेगा बॉर्डर तो बहुत सुंदर लगता है। तो देखो तीसरा पिन मैंने कहाँ लगाया, यहाँ पे, क्योंकि ऊपर से लेके मैंने इधर से टाइट कर दिया है। ये देखो ये लाइन जाती है यहाँ, ये फिनिशिंग, क्योंकि साइड में ना यही लुक दिखता है, तो इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। अब देखो ऊपर का प्लेट्स बन गया, अब ये नीचे का प्लेट्स बनाना है। इसको भी फिंगर से देखो किस तरीके से, एक थंब होता है एक फिंगर होता है, तो इसी में आपको अच्छे से वन बाय वन करके ऐसे प्लेट्स बनाना होता है। छोटे छोटे, जितना बड़े बड़े नहीं बनाना होता, बड़े बड़े ना अच्छे नहीं लगते हैं और ना ही ज़्यादा छोटे, मीडियम साइज़ में ही प्लेट्स बनाएंगे वन बाय वन। अब देखो इसमें भी वही काम है कि ऊपर तो बन जाते हैं, बस इसको फिनिशिंग हमने, हमें कहाँ लाना है, नीचे तक। तो पहले हम वन बाय वन करके प्लेट्स बना लेंगे। प्लेट्स आप देख सकते हो, देखो वहाँ पे मैंने पिनअप कर लिया ना, जहाँ टम्मी साइड है वहाँ पे उस एरिया को मैंने पिन कर दिया, तो ये फ्री हो गया।
और दूसरे साइड से लाके हम इसको प्लेट्स बना देंगे ना, तो सबसे इजी फंडा बता रही हूँ, घर बैठे सीख सकते हो और ट्राई करो, यूज़ करो, बहुत मस्त आपको मैंने साड़ी पहनना बता रही हूँ। अब देखो ये ऊपर का पार्ट वाला एरिया पकड़ लिया इन्होंने। अब देखो नीचे हम प्लेट सेम वैसे ही डाल लें कि कहीं के प्लेट्स उधर उधर ना हो, कहीं अंदर चले जाते हैं, कहीं अलग दिखते हैं। तो इसकी फिनिशिंग यही होती है, कोई भी अगर आप साड़ी पहनते हो ना तो सेम ऐसे ही पहनना होता है, बस इसकी फिनिशिंग चाहिए होती। तो अभी ऊपर तो प्लेट बन गया था, बट हमें सेम तो नीचे भी लाना है ना, तो ऐसे ही फिंगर की हेल्प से इसको अच्छे से पकड़ के एक एक प्लेट अच्छे से संभाल कर हम लोग डालेंगे। देखो, और थोड़ा सा इसको दबाते रहेंगे। नीचे देखो प्लेट्स बन गया और हमें ना यहाँ पे पिनअप करना है। तो यहाँ अगर हम पिन कर देंगे ना तो जो नीचे प्लेट्स बना हुआ है तो ऐसे के ऐसे ही रहेगा। और जहाँ आपको लेंथ जितना चाहिए ना नीचे का उतना रख के, और जो एक्स्ट्रा होता है वो टम्मी के अंदर आप डाल दो, मतलब पेटीकोट के अंदर, सॉरी, ठीक है। अब जो ये वाला एरिया बचता है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे पिन लगाएंगे। यहाँ पे पिन लगाने से क्या होता है कि साड़ी बहुत टाइट रहता है और आपके जो प्लेट्स होते हैं वो निकलते नहीं हैं और एजेटिक्स ऐसे के ऐसे ही प्लेट्स डले रहेंगे। तो हमारी साड़ी में पिन का रोल बहुत मेन होता है। तो पिनअप अगर चारों तरफ कर देंगे तो साड़ी अच्छे से अच्छे ऐसे ही टिका रहेगा। तो ये बन गई हमारी नीचे की प्लेट्स और पिनअप हमने अच्छे से कर दिया है। तो नीचे अच्छे से इसको हम दोबारा एक फिनिशिंग लुक दे देंगे और थोड़ा सा ऊपर से नीचे टाइट कर देंगे। आप देखो पूरा साड़ी अच्छे से पहन लिया इन्होंने, कहीं पे भी डिफ़िकल्ट लग रहा है कुछ नहीं, बहुत इजी है। प्लेट्स देखो नीचे कैसी ही हैं और फ्रंट में भी देखो पूरा बॉर्डर दिख रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। पिन बहुत ज़रूरी होता है, अगर आपकी पिन अच्छे से लग जाएगी ना तो साड़ी कहीं नहीं उधर से उधर हो जाएगी, लूजनेस नहीं आएगा। टम्मी के साइड भी देखो टाइट आ रही है और ये देखो, और इधर ये बॉर्डर पूरा दिख रहा है चारों तरफ, और बॉर्डर के जो बीच का है ये भी इधर प्लेट्स पूरा दिख रहा है और पिन भी अच्छे से हो गया। तो आपको इस तरीके से ही पिन लाना है और बॉर्डर ऐसे ही लाना है, लाइनिंग ऐसे ही दिखाना है। ये बन गई आपकी फाइनल साड़ी। और साड़ी पहनना इजी है, बस आपको तरीका आना चाहिए कि किस तरीके से साड़ी पहननी है। तो लुक वाइज देख सकते हैं, पीछे भी देखो पूरा प्रॉपर प्लेट्स बना है, कहीं से उधर उधर कहीं के प्लेट्स नहीं निकले हैं। यही तो मेन खासियत होता है साड़ी पहनने का, जिसे सभी लोग डरते हैं और डिफ़िकल्ट लगता है उन्हें। बस आइडिया होना चाहिए कि कैसे साड़ी पहनना है। तो देखो कितना सुंदर लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना। कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालना कि किस तरीके से आप साड़ी पहनना चाहते हो तो नेक्स्ट लेवल में लेके आऊँगी, क्योंकि साड़ी सबको अच्छी लगती है, बस पहनना नहीं आता है किसी को। तो तरीका सीख गए, ऐसे ही है तरीका, एक बार ट्राई करो इसको, तभी आएगा। प्रैक्टिस करोगे तो और अच्छा आ जाएगा आपको। साड़ी वेडिंग टाइम में सब लोग पहनते हैं, पार्टी में पहनते हैं, पूजा फेस्टिवल इन सब में तो ज़रूरी होता है। तो बस पहनने का तरीका नहीं पता होता है, इसीलिए मैं ये वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। सो गाइस, घर बैठे सीखे साड़ी पहनना, साड़ी कैसे पहनी जाती है, और अगर आपको साड़ी पहननी आ जाएगी तो आप खुद ऑटोमेटिक दूसरों को भी पहना सकते हो। कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है, बस तरीका बस पता होना चाहिए। ऊपर नीचे आपको प्लेट्स बनाना है और देख सकते हो प्लेट्स नीचे तक भी ऐसे ही है और ऊपर तक भी प्लेट्स ऐसे ही है और बॉर्डर पूरा लुक वाइज दिख रहा है, कहीं से भी खुलेगा नहीं क्योंकि पिनअप बहुत अच्छे से हो चुका है। सो गाइस, पार्लर से रिलेटेड कोई भी वीडियो देखनी है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट ज़रूर करें, नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाएगा। ऐसी ट्रिक और हैक्स आपसे शेयर करती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. और जाते हुए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Bye bye guys, take care.